हेलो फ्रेंड्स आज हम क्लास फिफ्थ का चैप्टर नंबर एट करेंगे पेज नंबर 119 से। इस पेज पे है make it bigger make it smaller यानी कि हमें जो है यहाँ पे एक पिक्चर दे रखी है। आप ये देख रहे हैं, ये जो ग्रिड है, ये वन सेंटीमीटर की ग्रिड है। सेम पिक्चर हमें हाफ़ सेंटीमीटर की ग्रिड पे बनाना है और यही सेम पिक्चर हमें टू सेंटीमीटर की ग्रिड पे बनाना है। ठीक है? इसको किस तरीके से बना सकते हैं? देखो, यहाँ पे जो एक हमें दे रखा है, यहाँ पे ये दिया बना हुआ है, इसको जो है फोर बॉक्सेस में बनाया गया है। तो हम क्या करेंगे कि वन सेंटीमीटर के जो ग्रिड बनी हुई है तो हम इसको जैसे ये फोर बॉक्सेस में बना हुआ तो हाफ़ सेंटीमीटर में भी हम ऐसे ही करेंगे। इसको फोर बॉक्सेस में इन्होंने बनाया हुआ है और टू सेंटीमीटर में भी इसको फोर बॉक्सेस में ही बनाया हुआ है। तो सेम ऐसे ही करेंगे, जैसे ये लीफ है, ये भी फोर बॉक्सेस में बनी हुई है, ये एक बॉक्स को छोड़ के आगे बनी है तो हम इसमें ऐसे ही करेंगे, एक बॉक्स को छोड़ेंगे, फिर ये फोर बॉक्स में ही हम इसको बनाएँगे। उसकी तरह, उसके बाद जैसे एक कार है, कार जैसे बनी हुई है सेम वैसे बनानी है आपको। जैसे ऊपर ये टू बॉक्सेस से यहाँ से लेके यहाँ तक स्टार्ट हुई, ऊपर के टू बॉक्सेस से लाइन डाली, आपने ड्रॉ करे तो ऊपर के टू बॉक्सेस ले लिए। उसके बाद जो इसका जो फ़र्स्ट सेकंड बॉक्स में हाफ़ ले लिया, इधर से ये फ़र्स्ट बॉक्स का इधर से ले लिया। तो जैसे इस इस फिगर में बना हुआ है एज it is ही हमने इन दोनों शेप्स इन दोनों फिगर सॉरी इन दोनों ग्रिड्स में हमने बनाना है, चाहे वो हाफ़ सेंटीमीटर की ग्रिड हो, चाहे वो टू सेंटीमीटर की ग्रिड हो, चाहे इससे बड़ी हो। आपको सिर्फ़ बॉक्सेस को काउंट कर करके ही इसको ये सारा जो है बनाना है, ठीक है? ये जो है पूरे बॉक्सेस को आपने इसको काउंट करना जैसे कि ये ये आगे का बिल्कुल यहाँ से स्टार्टिंग से है तो यहाँ पे आपने कर लेना जैसे हमने इसको यहाँ पे बिल्कुल स्टार्टिंग से किया, ऊपर के दो ये जो बॉक्सेस थे यहाँ से लेके यहाँ तक हमने इसको किया। तो इसमें कुछ भी नहीं है, सेम टू सेम बनाना है बॉक्सेस काउंट कर करके, ठीक है? जैसे मैंने बनाया है इसको बॉक्सेस को काउंट करके, ये फोर लीव्स थी, सॉरी ये वन लीव थी, फोर बॉक्सेस में बनी, तो इसको भी मैंने फोर बॉक्सेस के अंदर ही बनाया है, ठीक है? इस तरीके से आपने इसको बनाना है। उसके बाद नीचे लिखा हुआ the side of the square was made two time bigger. जो अब इसकी साइड है वो टू टाइम बिगर हो चुकी है, यानी कि वन सेंटीमीटर, जैसे पहले हाफ़ थी फिर ये वन हो गई, अब ये टू सेंटीमीटर यानी कि डबल हो गई है। वन का डबल क्या हो गया? टू। वो ये कह रहे हैं कि इसकी जो साइड्स हैं वो टू टाइम बिगर हो चुकी हैं, तो does it area also become two time bigger? जो इसका एरिया है अंदर का, ये जो एरिया है क्या ये भी बिगर हो गया होगा? नहीं। देखो पहले भी ये फोर बॉक्सेस में बना हुआ था दिया, अभी भी ये फोर बॉक्सेस में ही बना हुआ है। इसका जो अंदर का एरिया है वो तो इसका सेम ही है। जितने एरिया में ये लीफ बनी हुई है उतने एरिया में हमने इसको टू सेंटीमीटर की ग्रिड में बनाया है, तो इसका एरिया बिगर नहीं हुआ। इसकी साइड्स बिगर हो गई हैं बट इसका एरिया बिगर नहीं हुआ। ऐसा नहीं हुआ कि ये पहले फोर बॉक्सेस में बना था तो ये टू सेंटीमीटर की ग्रिड है तो हमने इसको सिक्स बॉक्सेस में बनाया। अगर इसको सिक्स बॉक्सेस में बनाते या उन्होंने हमें कहा होता तो इसका एरिया जो है वो बिगर होता। अभी इसका एरिया बिगर नहीं हुआ। तो ऐसे हम इसमें लिख सकते हैं As desired picture of a leaf and car has been drawn on the given half centimeter grid and 2 centimeter grid, जो हमने इसको किया है। If the side of the square was made 2 time bigger, then its area will not become 2 time bigger. इसका एरिया बिगर नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद है पेज नंबर 120। अब 120 पे भी यहाँ पे सेम ऐसा ही दे रखा है। देखो यहाँ पे एक मैप दे रखा है 1 सेंटीमीटर की ग्रिड में। अब आपने ये सेम मैप जो है वो 2 सेंटीमीटर की ग्रिड में बनाना है। जैसे मैंने अभी आपको पीछे बताया है कि आपको जो है क्या करना है, इसके बॉक्सेस को काउंट कर करके बनाना है आपने इसको। देखो यहाँ पे जैसे ये यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और ये जो ये लाइन है बीच की, यहाँ पे इसका एक सर्कल है, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो सेम ऐसा ही जो है नीचे रूट बना सकते हो। जो ये रूट है ये परेड, परेड का रूट दे रखा है इस मैप के अंदर। तो सेम आपने जैसे यहाँ से स्टार्ट करोगे तो यहाँ से स्टार्ट करके यहाँ के सेंटर में यहाँ पे सर्कल यहाँ पे बना हुआ है। तो आप भी इसको ऐसे स्केल से बनाना है, इसको बिल्कुल ऐसे ले आना स्ट्रेट, तो यहाँ पे एक सर्कल बन जाएगा। उसके बाद यहाँ से इन्होंने एक इस तरीके से यहाँ से ट्रायंगल शेप में बना हुआ ये, ठीक है। फिर उसके बाद ये नीचे इस टाइप से आया हुआ नीचे ऐसे, तो ऐसे कर करके आप जो है पूरा का पूरा बना सकते हो इसको देख के। बस ये कि आपने ग्रिड का ध्यान रखना है कि कहाँ पे कि, किस बॉक्स में कितना बना हुआ है। उसके बाद है this is a part of the, uh, parade route. ये मैप 3 जो है वो परेड रूट का जो दे रखा है यहाँ पे map. Can you see which part of the route map it is, क्या आप बता सकते हो इसमें कौन कौन से जो हैं, अ, पार्ट दे रखे हैं इस मैप के अंदर। यहाँ पे तो हमें नहीं शो हो रहा, लेकिन हमने जैसे पीछे देखा था जो ये रूट था परेड का, उसमें कौन कौन से था, राजपथ है, रफी मार्ग है, जनपथ है, मानसिंह रोड और इंडिया गेट एक्सेट्रा, ये सारे जो हैं इसमें दे रखे हैं जो कि अभी हमने पीछे भी पढ़े थे। उसके बाद नेक्स्ट है now try to make it the bigger in this 2 centimetre. यही लिखा हुआ कि जो 1 सेंटीमीटर में बना हुआ है, अब आप इसको जो है वो 2 सेंटीमीटर में ट्राई कीजिए, इसमें बनाइए। Remember that the shape of the map should not change. ये ध्यान रखना है कि जो इसकी मैप की शेप है वो चेंज नहीं होनी चाहिए। उसके बाद है if the parade route map is smaller and the distance between India Gate and the Vijay Chowk become 2 centimetre, what would it's the scale. अब उसमें लिखा हुआ है, जैसे हमने पीछे पढ़ा था कि जो विजय चौक से लेके इंडिया गेट का रास्ता है वो 2 सेंटीमीटर है, सॉरी हाँ विजय चौक से लेके, अ, distance between the India Gate and Vijay Chowk become 2 centimetre and what would it the scale. तो स्केल में कितना होगा ये, तो जो हमने जो पीछे मैप में पढ़ा था 2 सेंटीमीटर 1 किलोमीटर के इक्वल है, तो यहाँ पे हम ये लिखेंगे जो 2 सेंटीमीटर है वो इक्वल है 1 किलोमीटर के, क्योंकि जब हमने पीछे ये मैप देखा था, यहाँ पे ये जो हमने मैप देखा था तो यहाँ पे लिखा हुआ था 2 centimetre equal 1 centimetre, ए, सॉरी 1 किलोमीटर। तो इसी के अकॉर्डिंग जो हमने पहले पढ़ा था तो उसके अकॉर्डिंग यही बन रहा है कि 2 सेंटीमीटर जो इक्वल है वो 1 किलोमीटर के है।
उसके बाद यहाँ पे डांसर फ्रॉम डिफरेंट स्टेट दे रखी है, यहाँ पे dancers from Karnataka were the best. उसके बाद यहाँ पे कर्नाटका की डांस की बात हो रही है। All these people have to travel so much come to Delhi. यहाँ पे दिल्ली की बात हो रही है कि लोग जो पीपल जो दिल्ली में आते हैं। उसके बाद I like the Tripura dance from, देखो यहाँ पे कर्नाटका की बात हो गई, यहाँ पे दिल्ली की बात हो गई, यहाँ पे Tripura, Tripura and Sikkim they have the travel far but Haryana and Uttarakhand are very closer to Delhi. लेकिन जो, अ, यहाँ पे लिखा है त्रिपुरा सिक्किम जो, सिक्किम जो है वो दूर दूर है, लेकिन जो हरियाणा और उत्तराखंड है वो दिल्ली के पास में है। अब यहाँ पे जितनी भी स्टेट्स की बात हो रही है ये सारी स्टेट्स हमने यहाँ पे फाइंड करनी है। तो सबसे पहले कर्नाटका। अब हम देखेंगे कि कर्नाटका जो है कहाँ पड़ता है। कर्नाटका हमारा इधर पड़ता है ये, तो इसको जो है हम एक प्लस का साइन लगा देते हैं मार्क करने के लिए। दिल्ली, दिल्ली हमारा इधर पड़ता है, यहाँ पे हम प्लस का साइन लगा देते हैं। उसके बाद है त्रिपुरा, त्रिपुरा इधर है। त्रिपुरा के बाद है सिक्किम, सिक्किम हम देखते हैं कहाँ पर है सिक्किम ये रहा। उसके बाद हरियाणा और उत्तराखंड। अब हरियाणा देखेंगे हम कहाँ पर है। हरियाणा जो है, हरियाणा इधर और उत्तराखंड ये है, जो दोनों के दोनों दिल्ली के बिल्कुल पास में है। उसके बाद अब इसमें से कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएँगे, वो हमें आंसर करने हैं। The Karnataka team start, sorry, हाँ, the Karnataka team start from Bengaluru and the move in the north direction. जो कर्नाटका टीम है बेंगलुरु से जो है निकलती है और वो नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ जाती है। तो which state does it cross to reach to Delhi? अगर उसको दिल्ली की तरफ जाना है तो कौन कौन से स्टेट से वो होकर निकलेगी? देखो कर्नाटका कहाँ पर है, कर्नाटका इधर है, उसको नॉर्थ की तरफ जाना है तो नॉर्थ हमारा इस साइड है। अब नॉर्थ से दिल्ली की तरफ जाना तो कौन कौन सी स्टेट्स पड़ेंगी रास्ते में? नॉर्थ के बाद कौन सी पड़ेगी यहाँ पे? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के बाद मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के बाद उसके बाद कौन सी पड़ेगी यहाँ पे? ये उत्तर प्रदेश। जब वो उत्तर प्रदेश आ जाएगी तो उसके बाद दिल्ली। तो ये महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, यहाँ पे हमने लिखा है महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश, ये स्टेट जो है वो जब वो जाएगी नॉर्थ की तरफ, दिल्ली की तरफ, तो ये स्टेट उसके रास्ते में पड़ेंगी। Jammu and Kashmir is the north to Delhi, so the team from the travel toward south to reach the Delhi, which state does it cross? अब क्या है, ये नॉर्थ से किसकी तरफ जाना है, यहाँ पे इन्होंने ट्रैवल करना है। Jammu Kashmir is to north to north of Delhi, Jammu Kashmir जो है नॉर्थ ऑफ दिल्ली पड़ता है। और उसके बाद ये, अ, इस, अब इस टीम को जाना है टुवर्ड द साउथ, साउथ से होते हुए जो दिल्ली जाना, तो कौन कौन सी साइड्स पड़ेंगी? तो हमारी यहाँ पे पड़ेगी, पहले हम देखते हैं यहाँ पे जम्मू कश्मीर, तो यहाँ पे जम्मू कश्मीर है, उसके बाद यहाँ जम्मू कश्मीर से हिमाचल, हिमाचल से पंजाब, पंजाब से हरियाणा और हरियाणा से दिल्ली की तरफ जो है वो टीम आएगी। ठीक है, अब उसके बाद है Nonu lives in Gujarat, Nonu जो गुजरात में रहता है। Nonu friend Javed live in West Bengal, Nonu का फ्रेंड जावेद वेस्ट बंगाल में रहता है। Nonu wants to visit his friend, अब नोनू जो अपने फ्रेंड के यहाँ पे जाना चाहता है, in which direction he will he travel. अब उसको गुजरात से वेस्ट बंगाल की तरफ जाना है तो कौन सी डायरेक्शन में जाएगा? तो सबसे पहले देखेंगे गुजरात कहाँ है, गुजरात इधर है और वेस्ट बंगाल कहाँ पर है, वेस्ट बंगाल ये है, यानी कि ये वेस्ट है और ये ईस्ट है, तो उसको वेस्ट से किसकी तरफ जाना पड़ेगा, ईस्ट की तरफ जाना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमारा आएगा टुवर्ड ईस्ट, यानी कि हमें ईस्ट की तरफ जाना पड़ेगा उसको। उसके बाद is there any state which is to north of Jammu and Kashmir. अब जम्मू एंड कश्मीर के बीच में कोई स्टेट पड़ती है नॉर्थ से, नॉर्थ से जम्मू एंड कश्मीर की तरफ। अब ये नॉर्थ है, नॉर्थ में सबसे पहले जम्मू एंड कश्मीर ही है, तो कोई स्टेट इसके बीच में नहीं पड़ती, तो इसका आंसर हो जाएगा नो। उसके बाद is there any state which is to west, west to Gujarat. अब वेस्ट से गुजरात की तरफ कोई स्टेट पड़ती है, अब यहाँ पे ये वेस्ट है और ये गुजरात है, इसके बीच में कोई भी स्टेट नहीं है, तो ये नो है। If 1 centimetre on the map show 200 kilometre, अगर मैप में ये दिखाया हो कि 1 सेंटीमीटर 200 किलोमीटर के इक्वल है, तो use this scale to find out. तो स्केल को यूज करना है आपने और बताना है कि about how far Delhi from Jaipur, Delhi से जयपुर कितना दूर है। तो आप जो है यहाँ पे स्केल यूज कर सकते हैं, स्केल यूज करके आपने इसमें बताना है। ठीक है, तो हम देखेंगे दिल्ली से जयपुर का रास्ता जो है वो कितना पड़ रहा है। 1 सेंटीमीटर जो है उन्होंने हमें 200 किलोमीटर के इक्वल बताया है। तो यहाँ पे है दिल्ली और जयपुर, दिल्ली से जयपुर का रास्ता हमें जो है इसमें बताना है। अब देखो ये है जयपुर और ये है दिल्ली, तो हमें स्केल से इसको मेजर करना है। देखो यहाँ से लेके अगर हम यहाँ देखते हैं जयपुर, जयपुर से दिल्ली तक, तो ये 1 सेंटीमीटर और उसके बाद ये 1 और 2, 1 और 2 आगे से ये 2 पॉइंट्स आगे ये जा रहे हैं, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक तो ये 1 सेंटीमीटर हो गया, लेकिन अभी ये 2 पॉइंट जो है और आगे जा रहा है, ये 2 पॉइंट। ठीक है, यानी कि अगर 1 सेंटीमीटर है तो 1 सेंटीमीटर का मतलब तो हमें पता है, उन्होंने बताया कि 200 किलोमीटर हो गया, यानी कि इतना तो हमें पता है कि यहाँ से लेके यहाँ 1 सेंटीमीटर तक यानी कि 200 किलोमीटर का तो रास्ता है। उसके बाद जो ये 2 पॉइंट दे रखे हैं, आगे भी ये 2 पॉइंट जा रहा है, तो जिसको हम 50 किलोमीटर मानेंगे, तो टोटल हो जाएगा ये 250 किलोमीटर। क्योंकि देखो हमें ऑप्शन में भी ना क्या दे रखा है, 50 किलोमीटर दे रखा है, 500 किलोमीटर दे रखा है और 250 किलोमीटर दे रखा है। तो कुछ आपको ऑप्शन से भी आइडिया लगाना है कि ये 500 किलोमीटर तो नहीं है, अगर आप मेजर कर रहे हैं स्केल से 50 किलोमीटर भी नहीं आ रहा क्योंकि उससे ज्यादा आ रहा है, 1 सेंटीमीटर से ज्यादा है, तो ऑब्वियसली 250 किलोमीटर ही इसमें ये है। ठीक है, उसके बाद है estimate how far is Jaipur from Bhopal, यानी कि भोपाल से जयपुर का रास्ता अगर आप मैप में देखते हैं स्केल से तो ये 2 सेंटीमीटर आएगा, और अगर आप इसको ग्राउंड में देखते हैं तो 2 सेंटीमीटर किसके इक्वल हो जाएगा, 400, क्योंकि 1 सेंटीमीटर उन्होंने किसके इक्वल बोला था, 200 किलोमीटर के, तो 2 सेंटीमीटर किसके इक्वल हो जाएगा, 400 किलोमीटर के। तो आप इसको मेजर कर सकते हैं जयपुर से भोपाल का रास्ता, सॉरी भोपाल से जयपुर सेम है, चाहे जयपुर से भोपाल करें चाहे भोपाल से जयपुर। उसके बाद है look at the map and tell which state is surrounded by 4 other states. अब कौन सी स्टेट्स है जो 4 और स्टेट से जो है घिरी हुई है? मध्य प्रदेश है जिसके आसपास 4 और स्टेट्स हैं। हम यहाँ पे मध्य प्रदेश देखते हैं तो ये जो इसके चारों ओर जो है ये स्टेट्स हैं मध्य प्रदेश के। ठीक है, उसके बाद है which state has the largest area, कौन से स्टेट का जो लार्जेस्ट एरिया है, if its name is not in the map find it from your teacher and parent. Rajasthan जो सबसे लार्जेस्ट एरिया है इसके अंदर। Which state is about 8 time bigger than the area of Sikkim, कौन सा स्टेट है जिसका एरिया सिक्किम से 8 टाइम बड़ा है? हिमाचल प्रदेश का एरिया सिक्किम से 8 टाइम्स जो है बड़ा है। About how many times of Punjab the area of Rajasthan, अब जो पंजाब का एरिया, सॉरी राजस्थान का जो एरिया है वो पंजाब से कितना बड़ा है? 7 टाइम्स जो है वो राजस्थान का एरिया पंजाब से बड़ा है। ठीक है, तो यहाँ पे आज हम इस वीडियो में यहीं तक इसको कंप्लीट करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम इसके जो आगे के पेजेस हैं उसको कंप्लीट करेंगे। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो आप इसको लाइक जरूर करें और अपने फ्रेंड के साथ इन वीडियोस को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन पे प्रेस करें ताकि आने वाली सभी वीडियोस जो है वो आपको मिल सके। Thank you.